बटेर में मुड़गियों के प्रिच्छा बहुत कम बिमारियों का परकोप देखने को मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे बिमारियां बटेर में हैं जिनके बारे में हमें जानकारी आसिल करनी बहुत ज़रूरी है। उसमें परमुख है अलसरेटिव इंटराइटिस इसमें बटेर के इंटेस्टाइन के अंदर एक अलसर हो जाता है जो एक जीवानुजनित बीमारी है जा साधारंतिया बटेर अकेले में जुकर रहता है जुन्ड से अलग रहता है उसके पंक जो नीचे गिरे रहते हैं और इसमें बचाओ के लिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि जिस लीटर पर हम बटेर का पलन करते हैं वो लीटर बिल्कुल गंदा नहों दूसरा कि इसका जो ट्रांसमीशन है जिनका जो ट्रांसमीशन होता है वो बटेर के ड्रोपिंग्स जो इंफेक्टिड बटेर का प्रफाव की वज़े से बटेर में होने वाली एक परमुख बीमारी है इसमें हम साधारंत्या देखते हैं कि सारे बटेर एक जगा जुन में एकत्रित रहते हैं उसके इलावा पंक गिडा कर रहते हैं और साथ में देखते हैं हम कि उनके ड्रॉपिंग्स में खून सना आता है खून आता है तो इससे बचाव के लिए हम लोग एंप्रोलियम पाउडर का इस्तामाल करते हैं जो कॉक्सीडियोस्टेट के नाम से मार्केट में मिलता है अगर हम इसका एक हाफ टी स्पून एक गैलन पानी में हम लोग पांस से साथ दिनों तक उपयोग करते हैं तो हम लो सकति यह बटेर में सीकल वर्म के थोलों तांस्मित होती है और यह बटेर के अंदर जाकर उनके लीवर को एफेक्ट करती है और उसके बहुत पर बटेर से हम देखते हैं कि बटेर यलोई हो जाती हैं उनका जो ड्रॉपिंग होता है वो सल्फर कलर्ड का हो जाता है उनका पंके जुका के रखते हैं इन बातों को अगर आप इस लच्छन को देखें तो इससे गरसित बटेर को आप जुन्ड से अलग कर दें और उसका प्रजेश पदार्थ मिलाना चाहिए सभी पक्षियों पर कड़ी निग्रानी रखनी चाहिए बिमार बटेर को तुरंत ?! समूह से अलग कर देना चाहिए और बिमारी होने पर पशु चिकित्सकों की सलाह लेने के बाद ही दवा देनी चाहिए अब हमारे स्वरोजगारी भाईयों के लिए बटेर पालन संबंधी ज़रूरी बाते बटेर के चूजे किसी मानिता प्राप्त हैचरी से ही लेना चाहिए इसके लिए बिहार क्रिश्य विश्विद्याले सब और आपके लिए एक अच्छा विकल्प है चूजों को संतुलित आहार दे ताकि उनकी बढ़वार अच्ची हो और उनमें रोग रोधिता भी बढ़े दाना पानी देने वाले बर्तनों को दिन में कम से कम एक बार साफ जरूर करें बिमार और कमजोर पक्षियों को जुन्ड से अलग रखें बिमारियों से निदान के लिए बटेरों का मरनोत्तर शव परिक्षण जरूर कराएं